तो गाइस कैसे हैं, नमस्कार, मैं आर के मिश्रा Engineers Adda पे स्वागत करता हूं। दोस्तों एक जॉब अपडेट लेकर के आया हूं Diploma और ITI वालों के लिए। तो यहाँ पे देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से वैकेंसी है आपका department of atomic energy Bhabha atomic research centre की तरफ से। और यहाँ पे न्यूक्लियर साइकिल में तीन तरह की वैकेंसी आई है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं इसका क्लोजिंग डेट 30 अप्रैल है और एप्लीकेशंस का जो आज से ही स्टार्ट हो रहा है। इसमें देखिए सिविल के लिए पन-, 5 वैकेंसी है, इलेक्ट्रिकल के लिए 13, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए 4 और इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए 7 और मैकेनिकल के लिए 32 वैकेंसी। तो यहाँ पे Diploma इन MECHANICAL ENGINEERING होना चाहिए, इंस्ट्रूमेंटेशन में इन इन ब्रांचेस से आपका Diploma कंप्लीट होना चाहिए और मैकेनिकल में बच्चे Diploma आपका मैकेनिकल से होना चाहिए। अब सवाल है कि ये सारे ब्रांचेस आपके एलिजिबल हैं और Diploma में विथ मिनिमम थ-, 60% आपका होना चाहिए। अगर किसी ने 2 साल का भी Diploma अगर आपका किया है तो वो भी आपका एलिजिबल है, एक चीज याद रखिएगा। और बाकी अदर कैटेगरी के लिए कुछ, अ, मतलब कि जैसे कि आपका हैंडीकैप्ड के लिए आपका 40% मिनिमम है तो भी चल जाएगा। फिर देखिए ये ITI वालों के लिए देखो, अगर मैं आपको बात करूं Diploma की टोटल वैकेंसी है यहाँ पे 71 है। नेक्स्ट हमारा है आपका stipendiary trainee का जो कैटेगरी 2 की वैकेंसी है उसमें 189 वैकेंसी है। बेसिकली ITI के डिफरेंट ट्रेड के लिए AC mechanics, electrician, electronics fitter, instrumentations, turner, welder, draughtsman, ये सारे हमारे मतलब की वैकेंसीज हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसके लिए क्वालिफिकेशंस भी यहाँ पे दिया हुआ है। आप सोचिए ना, ये आपकी वैकेंसी है तो इसी ब्रांच से आपका अगर आपने ITI किया है तो आप एलिजिबल हो। और एज लिमिट का जो कैलकुलेशंस होगा, एक चीज याद रखिएगा, लास्ट डेट जो फॉर्म का है और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन भी इसी डेट के पहले आपका कंप्लीट होना चाहिए। मिनिमम एज कैटेगरी 1 के लिए 18 साल रखा गया है और मैक्सिमम 24 साल। कैटेगरी 2 ITI वालों के लिए 18 साल मिनिमम है और 22 साल मैक्सिमम है। और बाकी यहाँ पे only SSC and matriculation and HSSC आपका एज ए डेट आप बर्थ सर्टिफिकेट के लिए मान-, मान्य होगा। एक चीज मैं आपको अगेन बता रहा हूं, तो ये एक अच्छी बात है, मैं आपको बताऊं एक अच्छी बात है, मतलब मैं आपको बताऊं एक अच्छी बात है, है ना, तो ये ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट हमारा यहाँ पे आपका ये था कि कुछ एज रिलैक्सेशंस अलग-अलग कैटेगरी में मैक्सिमम एज में दिया जाएगा, वो भी 5 साल आपको अपर एज लिमिट में दिया जाएगा बच्चे, और एस सी एस टी को आपको 5 ईयर का दिया जाएगा। तो ये आपको एज रिलैक्सेशन का भी पॉइंट देख लीजिएगा। अगर कैटेगरी 1 के लिए बात किया जाए ड्यूरिंग द ट्रेनिंग, देखो अपने पहले क्या होता है ना, इस, इसमें ट्रेनिंग होता है 2 साल का, फिर उसके बाद फुल टाइम जॉब होती है। तो जॉब तो गवर्नमेंट है, फुल टाइम है, लेकिन कैटेगरी 1 में 16,000 फर्स्ट ईयर में मिलेगा, सेकेंड ईयर में 18,000। बाकी कैटेगरी 2 ITI वालों के लिए 15,500 और 12,500। इसमें आपका बेसिकली 3 स्टेज होता है, स्टेज 1, स्टेज 2, स्टेज 3। स्टेज 1 एक प्रकार से स्क्रीनिंग पर्पज से प्योरली ये सेगमेंट से आपके क्वेश्चंस आएंगे ऑब्जेक्टिव टाइप का, और 1 मार्क्स आपका डिडक्टेड हो जाएगा आप एज ए नेगेटिव मार्किंग, एक क्वेश्चन 3 मार्क्स का। स्टेज 2 जो होगा आपके रिस्पेक्टेड ट्रेड से होगा। फिर उसके बाद आपका इसके इस, स्टेज 2 के बाद वहां पे एक प्रकार से जब आप ट्रेनिंग कंप्लीट कर दोगे तो फिर एक टेस्ट होगा, आपने क्या सीखा, अगर आपने अच्छा खासा सीखा तो आपका फाइनल सिलेक्शन 2 साल के बाद हो जाएगा। तो ये हमारा जब आप फाइनल कर लोगे तो दो साल बाद ये कैटेगरी वन के लिए चौवालीस हजार नौ सौ का पेमेंट रहेगा और कैटेगरी टू के लिए इक्कीस हजार सात सौ का। तो ये एक अच्छी जॉब है, मैं आपको बताऊं। एप्लीकेशन फीस भी मैंने आप लोगों को बता दिया। सिलेक्शन मेथड आपको प्योरली देखिएगा, आपको कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन पेपर होगा, फिर उसके बाद होगा, तीन स्टेजेस में आपके होते हैं। एप्लीकेशंस की फीस वगैरह भी ये सारी है। तो आप लोगों को ये सारा नोटिस, और यहाँ पे देखिए मैं आपको स्पेसिफिकली बता दूं, यहाँ पे स्पेसिफिकली बता दूं बच्चे कि ये हमारा ये सारी चीजें हैं, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। ओके, तो ये एक अच्छी नोटिफिकेशन था, मुझे लगा आप लोगों को कवर करना चाहिए। तो गाइस इसी तरह के रियल टाइम इंफॉर्मेशन के लिए आप मेरे पास Engineers Adda पे जुड़ सकते हैं। बहुत एक प्रिसाइज टाइम में, कम से कम समयों में मैंने आप लोगों की नोटिफिकेशंस को कवर किया। तो गाइस ये MECHANICAL ENGINEERING के लिए बहुत अच्छी जॉब है और स्पेशली मतलब सारे ब्रांच के लिए है, बाकी मैं आप लोगों को बता रहा हूं। तो thank you guys, thank you. मैं आपका समय नहीं जाया करूंगा, आप लोग मेरे साथ बने रहिए। सारे लोग सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल के लोग जॉब अपडेट को लेकर के आर के मिश्रा आप लोगों को हमेशा अपडेट करते रहेंगे। हमारा वीडियो आपको कैसा लगा आप लोग वीडियो के नीचे एक बार सुझाव कमेंट जरूर दीजिएगा, है ना। Thank you guys, thank you. अपने दोस्तों को शेयर करिए। Diploma के लिए एक अच्छी जॉब है, ITI वालों के लिए अच्छी जॉब है। भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर में काम करना एक सम्मान की बात है, देश के लिए आप काम कर रहे हैं। तो मुझे लग रहा है कि आप सभी लोगों को मैं स्पेशली प्रेरित करूंगा कि इस जॉब की प्रिपरेशंस करो अच्छे से। और रिस्पेक्टेड ट्रेड्स में अगर आपको हेल्प की चाहिए जरूरत है, आप मेरे साथ यूट्यूब पे फ्री भी क्लासेस ले सकते हैं। रात को साढ़े नौ बजे मैकेनिकल की क्लास में भी मैं दे रहा हूँ, शाम को सात बजे सिविल प्लस मैकेनिकल दोनों दे रहा हूँ दोस्तों। Thank you.